चलो कहता है। टे एक ऐलेक्ट्रॉन है। जिसके पास एनर्जी तेन वोल्ट एही इर इनर्जी है। और वो सर्कूलर आर्बीट में सर्कूलर में मूग कर दिया हुआ तो न्नेक्षण फेर्ड हइं उन और एडिएस के सर्कूलर पाथ में मूब कर रहा है तो हमें उस रेडियस की वैलू निगालनी है पास energy दी हुई है टेइन इलेक्राूं बोल्ट यह वाली अगर रेडियस निकालना है तो हमें डायरेक्ट molta2 कोई ब६ मुうん करता है तो डायरेक्ट यहाँ है एमबी ओपर क्यों भी डाट इसे रेडिश अध्या सर्कूलर पाथ है और यह ज़ो एनर्जी दी हुई है इलेक्टान बाउंडड नहीं है यार बाउंडड नहीं है इलेक्टान में मुव कर रहा तो यह जो एनर्जी है अगर मैं मुझे रेडियस निकालना तो देख रहे हैं मास पता है चार्ज पता है इलेक्टान पर में चाहिए विलाउसिटी यहां से विलाउसिटी आएगी उस विलाउसिटी की जो वेलुवा जाएगी हो जाएगी तू टाइमस इसमें मुल्टिप्लाइग कर दो तू ताइमस और तेन और मुल्टिप्लाइट बाई इलेक्ट्रान बोल्ट में है तो 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 19 और डिवाइड कर दो मास आपदे इलेक्टान 9.1 इंटू 10 की पावर माइनस 31 केजी अंडर की उठाओ और यहां रख दो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा मतलब रैडियस की जो वेल्यू आजाएगी फिर मास आपदे इलेक्टान रखो 9.10 इंटू 10 की पावर माइनस 31 केजी और वेलासिटी आपदे इलेक्टान पहले ही निकाल चुके हो इसे यहां पे और इधार दिया हुआ है यहाँ ह। तो यह जो कहानी है यह जो रेडियस रहा है यह बढ़ा सा इसको सॉल्व कर लेना तुम काम है यह करना तो यह आजा था है इसकी वेलू आ जाती है 11 इंटू 10 की पावर माइनस 2 मीटर मतलब या जाएगा 11 centimeter this is the radius of the circular path तो first option सही है